मोदी सरकार जिसमें कई ऐसे फैसले लिए गए जो कि कई मायनों में ऐतिहासिक थे और स्वर्णिम अक्षरों में यह भी लिखा जाएगा कि महिला आरक्षण बिल भी पास कराया गया है।
बिल्कुल, देखिए इसी वक्त लगभग 12 बजने वाले हैं और आप गौर कीजिए कि जीएसटी बिल जब पास हुआ था तो यही 12 बजे इसी पार्लियामेंट में घंटा बजा के घंटा बजा के उस बिल को पास किया गया था। रात के 12 बजे जो नया एक ऐतिहासिक बदलाव हुआ था हमारे टैक्स रिजिम में, उसको भी 12 बजे पास किया गया, उसको भी इतिहास में याद किया जाएगा। तमाम ऐसे चीज़ें, 370 आर्टिकल 370 इसी संसद से पास हुआ है और मोदी सरकार के दौरान जो है 370 को हटाने का फैसला लिया गया, ये भी एक ऐतिहासिक फैसला था। तो कई सारे फैसले, एस सी एस टी को के मामले में सुप्रीम कोर्ट के फैसले को बदलने का फैसला इसी पार्लियामेंट से किया गया, वो भी एक ऐतिहासिक फैसला था। तो तमाम सारे कानून जो बनाए गए, चाहे जिनको निरस्त किया गया, 370 जैसे का, जो कानून थे जिनको जिसको लेकर बीजेपी का एजेंडा था। देखिए बीजेपी का जो एजेंडा रहा है, जनसंघ जब से बनी है पार्टी तो 1950 से लेकर अब तक, उन सभी एजेंडों पर काम करने का, का श्रेय जो है प्रधानमंत्री मोदी को जाता है। चाहे तो 370 हटाने का फैसला हो, चाहे राम मंदिर बनाने का फैसला 1980 के बाद से रामलला हम आएंगे मंदिर वहीं बनाएंगे उसकी बात हो, चाहे फिर आधी आबादी को न्याय देने की बात हो, यह भी बात उनके एजेंडे में आता है। लगातार इस बात को कहा जाता है कि कल भी देखिए लगातार जब इस बात का जिक्र हो रहा था तो अमित शाह ने कहा कि प्रधानमंत्री मोदी जब मुख्यमंत्री थे, चाहे उससे पहले जो संगठन का काम कर रहे थे, तो संगठन में उन्होंने महिलाओं को आरक्षण दिलवाने का काम किया। जब मुख्यमंत्री बने तो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के नारे के तहत तमाम सारे काम किए और जो भी फंड चाहे जो भी चीज़ उनको लोग देते थे, गिफ्ट देते थे, उसको उससे जो उसको बेचने से जो पैसा आता था, उसको जो उसके नीलामी से जो पैसा आता था वो बेटियों के पढ़ने पर लगाया जाता था।
जी। जी।
आज भी प्रधानमंत्री मोदी का ये जो विजन है, खासतौर पे चाहे तो टॉयलेट बनाने का स्कीम हो, चाहे जो महिलाओं को जिनके आ, जिनको आंख खराब हो जाती थी गैस चूल्हे की वजह से, उनको गैस का स्कीम, उज्ज्वला स्कीम के तहत उनकी सहायता करने के, तो तमाम सारे स्कीम के तहत महिलाओं के जो स्तर है उसको उठाने का काम प्रधानमंत्री मोदी ने किया है। अब तो कानूनी प्रक्रिया में उनको शामिल करने का जो हक दिया है।
जी रवि, और तस्वीरें को आनी शुरू हो गई हैं, हम तस्वीरें भी दिखा रहे हैं, सदन के बाहर की, की तस्वीरें भी सामने आ रही है, जहां तस्वीर महिला सांसद जो हैं जश्न मनाती हुई दिख रही हैं, उनके हाथों में मिठाइयां हैं और खुश नजर आ रही हैं, काफी खुश नजर आ रही हैं। दोनों सदनों की महिला सांसद हैं, अलग अलग पार्टियों की महिला सांसद यहां पहुंची हैं और सदन के बाहर जश्न का माहौल दिख रहा है। सभी महिला सांसद एक साथ नजर आ रही हैं। ये तस्वीरें आधी आबादी को जो इतना बड़ा अधिकार मिलने की ओर पहला कदम उठाया गया है, बोल्ड स्टेप उठाया गया है, निश्चित तौर पर हर्ष का माहौल है और भारत में महिलाओं को बराबरी का अधिकार मिले इस दिशा में निश्चित तौर पर महिला आरक्षण बिल एक अहम भूमिका निभाएगा। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन नजर आ रही हैं, उनके साथ स्मृति ईरानी भी नजर आ रही हैं, केंद्रीय मंत्री, अलग अलग सांसद, अलग अलग दलों के सांसद भी दिख रहे हैं।
और केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर भी महिलाओं को बधाई देते हुए गुलदस्ते दिख रहे हैं, मिठाई के डब्बे दिख रहे हैं। ऐतिहासिक पल है, लिहाजा उसका सेलिब्रेशन बनता है और ये तस्वीरें बहुत खूबसूरत हैं। जिस तरह से लोकसभा के बाद अब राज्यसभा से भी पास हुआ है, संसद के दोनों सदनों से यह पास होना इस बिल का बहुत बड़ी उपलब्धि और इसके लिए निश्चित तौर पर सभी सांसद बधाई के पात्र। केंद्रीय मंत्री अनुप्रिया पटेल भी नजर आ रही हैं।
Representation.
रवि, तस्वीरें आ रही हैं, जश्न शुरू हो चुका है जिसका जिक्र आप कर रहे थे थोड़ी देर पहले।
बिल्कुल बिल्कुल, मैंने कहा ना कि उससे जबरदस्त तस्वीर आने वाली है जो अंदर आप देख रहे हैं, क्योंकि बाहर जो तस्वीर है बिल्कुल हमारे पीछे, ये बिल्कुल ये जो पेड़ दिख रहा है इसके ठीक पीछे ये सब कुछ हो रहा है। मकर द्वार है, जो नए संसद का मकर द्वार उसको कहेंगे और पुराने संसद का गेट नंबर वन कहेंगे, उसके बीच में ये कार्यक्रम चल रहा है और ये सेलिब्रेशन है। देखिए, खुशी प्रधानमंत्री मोदी की, की अचीवमेंट तो है ही, महिलाओं के लिए जो महिला सांसद हैं, चाहे तमाम देश की महिलाओं के लिए एक ऐतिहासिक पल है, तो उनके लिए एक बड़ा अचीवमेंट है। उनके लिए लड्डू की तैयारी पहले से की गई थी, हमें जानकारी थी कि लड्डू मंगाए गए हैं, सेलिब्रेशन किया जाएगा और बाकायदे प्रधानमंत्री मोदी को बधाई दी जाएगी, फोटो शूट होगा, महिला इन महिला सांसदों के साथ प्रधानमंत्री का फोटो शूट किया जाएगा, उनको बधाई देंगी महिला सांसद, चाहे तो स्मृति ईरानी हो।
जी। जी।
देखिए, मोदी कैबिनेट में भी आज के डेट में देश की राष्ट्रपति महिला है, उसका क्रेडिट भी प्रधानमंत्री मोदी को जाता है कि जिससे एक आदिवासी महिला को कहां से कहां ले आकर आपने पहुंचाया, जिसका बैकग्राउंड जिन उनका सब लोग जानते हैं। उसके अलावा तमाम महिलाएं, चाहे स्मृति ईरानी हो, चाहे आपको निर्मला सीतारमन हो, चाहे तमाम महिला जो मंत्री हैं, तो आज की डेट में कहा जाता है कि सबसे ज़्यादा महिलाओं को अगर स्थान दिया गया है मंत्रिमंडल में, तो आज़ादी से लेकर अब तक सबसे ज़्यादा महिलाएं मोदी मोदी मंत्रिमंडल में ही हैं। तो लगातार इस बात का क्रेडिट प्रधानमंत्री लेते हैं। और देखिए, इस तरह की चीज़ों को करने के लिए वो जाने जाते हैं कि विशेष सत्र होगा, इस सुन के लोग अचंभा थे। किसी ने कहा कि वन नेशन वन इलेक्शन होगा, किसी ने कहा कि बीच में कंट्रोवर्सी आई कि भारत का नाम इंडिया का हटाकर उसको भारत किया जाएगा संविधान में जो चीज़ है, लेकिन उन्होंने किया कुछ और। क्योंकि विशेष सत्र था इसलिए विशेष काम हुआ और एक अच्छी, एक अच्छे नोट पे नया संसद का की कार्रवाई शुरू हुई है। देखिए, नए संसद में अगर कोई विवाद होता तो कहीं ना कहीं इसका मैसेज गलत जाता। तो एक ऐसा बिल लेकर आया गया है जिसको कांग्रेस पहले ही सीडब्ल्यूसी में प्रस्ताव पास कर चुकी थी। मैं हैदराबाद भी था, आप जानते हैं कि हैदराबाद गया था, कांग्रेस ने सीडब्ल्यूसी में प्रस्ताव पास किया कि इसको मोदी सरकार लेकर आए।
जी।
तो कहीं ना कहीं ऐसा बिल लेकर आना जिसमें विपक्ष चारों खाने चित भी हो जाए, समर्थन भी करे और साथ-साथ सरकार को पूरा क्रेडिट जाए। तो ये सरकार को क्रेडिट भी जाता है, विपक्ष को एक साथ रहना भी पड़ रहा है और साथ-साथ एक ऐतिहासिक काम भी हो गया। क्योंकि महिलाओं के लिए खास तौर पे कहा जाता है कि देखिए, एक रूढ़िवादिता रही है एक लंबे समय तक, धीरे-धीरे हमारे समाज में सुधार आता रहा है। धीरे-धीरे एक पंचायत के लेवल पर राजीव गांधी ने भी एक काम किया कि लोकल बॉडी में उनको, उनको चुनाव लड़ने की का एक प्रस्ताव लेकर आया 1989 में, 1993 में नरसिम्हा राव ने उसको आगे बढ़ाया। तो कहीं ना कहीं समाज हमारा एक कदम आगे बढ़ा है। पहले उनको लोकल बॉडीज में आपने रिजर्वेशन दिया, अब उनको पार्लियामेंट में आपने रिजर्वेशन दिया, अब तमाम जगह।
जी रवि रवि तस्वीरें आ रही हैं। महिला सांसदों के बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दिख रहे हैं, सीढ़ियों से उतरते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दिख रहे हैं और दोनों तरफ महिला सांसद हैं, उनका अभिनंदन करती हुई, उनका अभिवादन करती हुई, उनको बधाई देती हुई और शुक्रिया भी अदा करती हुई ये तस्वीरें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, जिनको क्रेडिट मिलेगा इस ऐतिहासिक बिल को पास कराने का, महिला सांसद उन्हें बधाई देती हुई, उन्हें शुक्रिया अदा करती हुई, देश की आधी आबादी की ओर से प्रधानमंत्री का अभिनंदन करती हुई महिलाएँ हाथों में गुलदस्ते उनको थमाए गए, साथ ही साथ गले में उनको आ, आ, शॉल भी उड़ाई गई है और प्रधानमंत्री का अभिवादन करते हुए पीटी उषा नजर आ रही हैं। सांसद पीटी उषा अभिवादन करते हुए दिख रही हैं। तमाम अलग-अलग पार्टियों के सांसद अनुप्रिया पटेल, उन्होंने भी प्रधानमंत्री का शुक्रिया अदा किया है और सभी जो महिला सांसद हैं वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ उनके जय जय के नारे लगाते हुए, उनकी तारीफ करते हुए और उनका अभिनंदन करते हुए महिला आरक्षण बिल पास कराने के लिए।
Zee News.